नमस्कार, मैं Anurag aaryan, आप लोग देख रहे हैं आपका favourite YouTube channel Pomtoy Anurag. दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है क्योंकि तीन मंथ के बाद डॉग को क्या-क्या खाने में दे, ये बहुत ही बड़ा सवाल रहता है डॉग ओनर का और खास करके न्यू पेट पेरेंट्स का। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद आपको काफ़ी अच्छे तरीके से समझ आ जाएगा कि आपको अपने डॉग को क्या-क्या देना है। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बतला देना चाहता हूँ कि तीन मंथ से पहले आप लोगों को क्या-क्या देना है। तीन मंथ से पहले आप लोग अपने डॉग को सेरेलैक और स्टार्टर पे ही रखिए। सेरेलैक आप लोग 40 से 45 दिन तक दे सकते हो और उसके बाद आप लोग धीरे-धीरे स्टार्टर पे लाइए और थ्री मंथ तक उसको स्टार्टर ही दीजिए। और दोस्तों थ्री मंथ के बाद आप लोग अपने डॉग को पपी फूड दोगे। मार्केट में बहुत सारे ब्रांड के पपी फूड हैं, जैसे कि फोकस का है, ड्रूल्स का है, पेडिग्री का है, रॉयल कैनिन का है। बट मैं आपको प्रीफर करूंगा कि आप फोकस के साथ जाइए या फिर फर्मीनिया के साथ आप जा सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो, आप इसके साथ भी जा सकते हो और बाकी रॉयल कैनिन के भी साथ आप जा सकते हो, बट वो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली है और रॉयल कैनिन के प्राइस के अकॉर्डिंग इन दोनों फूड में काफ़ी अच्छा इंग्रेडिएंट है, तो आप लोग यूज कर सकते हो। अब दोस्तों मैं आपको बतलाता हूँ कि आप लोग और एडिशनली क्या-क्या दे सकते हो। तीन मंथ से पहले डॉग को कुछ भी एक्स्ट्रा देने का अलाउड नहीं होता है, ना दे तो बेटर है। काफ़ी सारे लोग दे देते हैं, फिर भी डॉग को कोई इशू नहीं होता है, लेकिन कब हो जाए पता नहीं, इसलिए तीन मंथ से पहले घर का खाना मत दीजिए। चलिए तीन मंथ के बाद आप लोग ये तो समझ लीजिए कि उसको पपी फूड तो देना ही देना है। उसके बाद आप लोग फोर मंथ के बाद उसको हाफ एग देना स्टार्ट कर सकते हो। उससे पहले आप लोग एग मत दीजिए, हाफ एग दीजिए और धीरे धीरे आप लोग एक अंडा पर डे एक अंडा दे सकते हो। और बीच वाला जो येलो होता है वो बहुत ही ज़्यादा एलर्जी करता है डॉग में, तो या तो आप लोग हाफ दीजिए या फिर यदि वो एडल्ट डॉग है तो आप पूरा का पूरा दे सकते हो। अब दोस्तों आप लोग को जो चिकन देना है वो चिकन सिक्स मंथ के बाद ही दीजिए, उससे पहले आप लोग चिकन ट्राई भी मत कीजिए, क्योंकि बहुत सारे डॉग में क्या होता है कि लूज मोशन स्टार्ट हो जाता है, इसलिए हम लोग चिकन सिक्स मंथ के बाद ही रिकमेंड करते हैं। अब दोस्तों बहुत सारे ऐसे फ्रूट हैं जो कि आप लोग थ्री मंथ के बाद ट्राई कर सकते हो, जैसे कि पपाया बहुत ही शानदार है, आप लोग थ्री मंथ के बाद हल्का हल्का देना स्टार्ट कर सकते हो। फिर पनीर आप लोग हल्का हल्का देना स्टार्ट कर सकते हो। फिर कॉटेज चीज़ जैसे कि छेना आप लोग बोलते हो वो देना स्टार्ट कर सकते हो। और आप लोग दही तीन मंथ से पहले भी स्टार्ट कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। तीन मंथ के बाद भी आप लोग दही कंटिन्यू कीजिए। फिर पंपकिन आप लोग यूज कर सकते हो, पंपकिन काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होता है डॉग के लिए। और भी सारे फ्रूट्स हैं जैसे कि मैंगो। मैंगो जब भी आप लोग अपने डॉग को दोगे तो ये मीठा होना चाहिए। साथ ही वाटरमेलन दे सकते हो, पाइनएप्पल दे सकते हो, हल्का सा क्वांटिटी में धीरे धीरे करके आप लोग इंक्रीज कर सकते हो। फिर आप लोग बनाना दे सकते हो हल्का हल्का क्वांटिटी में।
और दोस्तों सिक्स मंथ के बाद आप लोग घर का वेजिटेबल भी दे सकते हो, जैसे कि कॉलीफ्लावर, कैबेज, बीन्स और भी सारे ऐसे वेजिटेबल्स हैं जैसे कि पी, ये भी आप दे सकते हो। काफ़ी अच्छा डॉग के लिए सही है, मल्टीविटामिन्स भी है और कुछ में अच्छा अमाउंट में calcium भी मिल जाता है इसमें, और भी सारे इंग्रेडिएंट हैं। और दोस्तों ऐसी बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको हमारे एप्लीकेशन में मिल जाएगी जिसका नाम है डॉग एंड ऑनर। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों आप लोग एक साल के बाद अपने डॉग को कम्प्लीटली होममेड फूड पे रख सकते हो। यदि आप लोग चाहो तो मॉर्निंग के टाइम में उसको चावल और वेजिटेबल और फ्रूट मिक्स करके दे सकते हो, और रात के टाइम में आप उसको डॉग फूड दीजिए या फिर उसको चावल के साथ चिकन या फिर एग मिक्स करके दे सकते हो। एक साल के बाद मैं रिकमेंड करता हूं कि डॉग को दो बार ही खाना दिया जाए और खाना देना बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगा। और डॉग फूड का जो खर्चा है उतना ज़्यादा खर्चा तो आता नहीं है, लेकिन डॉग फूड यदि लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ किया जाए तो डॉग के लिए नुकसान भी करता है। इसलिए हम लोग रिकमेंड करते हैं कि एक साल तक ही डॉग फूड दिया जाए। उसके बाद यदि रिक्वायरमेंट है तो ही दीजिए, नहीं तो यदि आपका डॉग फुल्ली एक्टिव है, हेल्दी है, तो आप उसको घर का खाना दीजिए। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो, कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि इससे मोटिवेशन सा फील होता है। और इस वीडियो को लाइक कीजिए, चार हज़ार लाइक्स का एम है, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि उनको भी पता चले कि थ्री मंथ के बाद क्या-क्या खाने में देना है। तो दोस्तों हम लोग मिलते रहेंगे बहुत सारे वीडियोस में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद। और हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करना बिल्कुल मत भूलिए।